नमस्कार दोस्तों, मैं प्रभात कुमार आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल PYT CLASSES में। हम लोगों ने पिछली क्लासेस में विद्युत धारा के प्रभाव के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव और रासायनिक प्रभाव के बारे में पढ़ा था। आइए आज की क्लास में हम विद्युत धारा के प्रभाव पर आधारित एक और प्रभाव को पढ़ते हैं, जिसका नाम है गैस आयनीकरण प्रभाव। समझते हैं गैस आयनीकरण प्रभाव विद्युत चालक में या फिर जब किसी विद्युत पदार्थ में आवश्यकता से अधिक विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है तब उसके आसपास की वायु आयनीकृत हो जाती है और इसी प्रक्रिया को बोला जाएगा गैस का आयनीकरण प्रभाव है। जैसे ये कोई विद्युत चालक है, इसमें अगर करंट फ्लो हो रही है तो इसको टच करने पे तभी करंट मारेगा, इसके अगल बगल खड़े होने पे ये करंट हमें नहीं आभास होगा। लेकिन जब इसमें आवश्यकता से अधिक अर्थात उच्च तीव्रता की विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाएगा तब ये अपने आसपास के जो वायु होगी उनको भी ये आयनीकृत कर लेगी। अर्थात जब इसमें, जब इस विद्युत चालक में उच्च तीव्रता की विद्युत धारा को आवश्यकता से अधिक अर्थात हाई वोल्टेज को प्रवाहित किया जाएगा तो ये अपने आसपास की वायु को भी ये आयनीकृत कर लेगी। उसके बाद इसके संपर्क में आने वाले व्यक्तियों को ये करंट का आभास होगा। इसी प्रक्रिया को बोला जाएगा कि ये विद्युत का गैस आयनीकरण प्रभाव है। हमने क्या समझा कि जब किसी विद्युत चालक या विद्युत पदार्थ में उच्च तीव्रता की विद्युत धारा को अर्थात हाई वोल्टेज फ्लो कराया जाता है तो उसके आसपास की वायु वायु भी आयनीकृत हो जाती है। फलस्वरूप उसके आसपास या अर्थात उसके संपर्क में आने वाले व्यक्तियों को भी करंट का आभास होने लगता है और इसी चीज़ को बोला जाएगा गैस का आयनीकरण प्रभाव है। अगर गैस के आयनीकरण प्रभाव का एक ठीक-ठाक उदाहरण मैं देना चाहूँ तो पहले के ज़माने में जो टीवी, टीवी हुआ करती थी तो उसमें एक पिक्चर ट्यूब लगा करती थी। वो जो पिक्चर ट्यूब हुआ करती थी वो गैस के आयनीकरण प्रभाव पर ही। आइए समझते हैं गैस आयनीकरण का प्रभाव क्या है। गैस आयनीकरण प्रभाव, किसी विसर्जन नलिका, किसी विसर्जन नलिका, आप देख रहे हैं विसर्जन नलिका क्या है। ये विसर्जन नलिका वही ट्यूब है जो पिक्चर ट्यूब होती है, जो अभी मैंने आपको बताया, जो पहले के ज़माने की टीवी हुआ करती थी उसमें जो पिक्चर ट्यूब यूज हुआ करती थी वो उसी को बोलते हैं विसर्जन नलिका। तो किसी विसर्जन नलिका में भरी विशेष गैस में से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर गैस का आयनीकरण हो जाता है, इसे गैस का आयनीकरण प्रभाव कहते हैं। वही चीज़ें हैं कि जब किसी विद्युत चालक में या किसी विद्युत पदार्थ में उच्च तीव्रता की विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है अर्थात हाई वोल्टेज को प्रवाहित किया जाता है तो अपने आसपास की वायु को भी वो आयनीकृत कर लेता है और यही प्रक्रिया क्या कहलाती है, गैस का आयनीकरण। एक एग्जांपल मैं आपको और देना चाहूँगा। पिछली क्लासेस हमने पढ़ा था बड़े वाले पोल के बारे में, ठीक है, जिसमें गतिशील आवेश था और उस गतिशील आवेश में दो क्षेत्र पाए गए थे, विद्युतीय क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। तो उसमें उच्च तीव्रता की विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है और इसी कारण से वो आवाज़ भी करता है। आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है, देखा होगा कि जो बड़े वाले खंभे होते हैं उनके नीचे जाने पर आप सुनते होंगे कि वो बिजली की धारा जो होती है वो करंट की धारा जो चिड़चिड़ाने की आवाज़ आती है, तो वो बहुत अधिक मात्रा में वोल्टेज को वहाँ से प्रवाहित किया जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि वो जो अधिक मात्रा में वोल्टेज प्रवाहित हो रही है वो अपने आसपास की वायु को भी वो आयनीकृत कर लेता और इसीलिए ज़मीन से कुछ ऊंचाई पर आकर डेंजर जोन का एक बोर्ड लगाया जाता है, क्योंकि वो, वो गैस आयनीकृत कर लिया, वो जो भी उसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है उच्च मात्रा में हाई वोल्टेज, वो अपने आसपास की वायु को भी वो आयनीकृत कर लिया, जिसकी वजह से उन वायु के कणों में भी बिजली की कुछ मात्रा पाई जाती है, जिसकी वजह से करंट लगने के आभास होते हैं या आसार होते हैं। इसी वजह से वो डेंजर जोन का बोर्ड लगाया जाता है। तो उम्मीद है आप इस चीज़ आइए समझते हैं गैस आयनीकरण प्रभाव पर आधारित कुछ उपकरण के बारे में। जैसे उच्च प्रकाश तीव्रता वाले बल्ब, जैसे उच्च तीव्रता प्रकाश वाले विद्युत बल्ब, जैसे हाइलोजन हो गया, मरकरी हो गया, आपने इन चीज़ों को देखा होगा, ये बहुत अधिक मात्रा में प्रकाश को जनरेट करते हैं। तो ये किस सिद्धांत पे काम करते हैं? गैस के आयनीकरण प्रभाव पे ही सिद्धांत करते हैं। पूरा हम कह सकते हैं कि जो हाइलोजन होता है अथवा जो मरकरी होते हैं, हमारे जो अधिक प्रकाश देने वाले एलिमेंट्स होते हैं, इंस्ट्रूमेंट होते हैं, वो क्या होते हैं? विद्युत धारा के गैस आयनीकरण प्रभाव पर ही आधारित होते हैं, अर्थात विद्युत धारा के गैस आयनीकरण प्रभाव पर ही ये कार्य करते हैं। उम्मीद है आप इस आइए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। विद्युत धारा के किरण प्रभाव का उपयोग एक्सरे पैदा करने में किया जाता है। विद्युत धारा का जो किरण प्रभाव है, इसका यूज हम एक्सरे जनरेट करने में भी करते हैं, एक्सरे उत्पन्न करने में भी करते हैं। कैसे? आइए जैसे हमने ये कोई एक टंगस्टन की धातु ले लिया, टंगस्टन है, टंगस्टन को आप जानते हैं कि हम डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। इस टंगस्टन की धातु में जब हम उच्च तीव्रता की विद्युत धारा को प्रवाहित करेंगे तो ये क्या जनरेट करेगा? यक्स किरण, अर्थात यक्स रे। ठीक है, इसी को हम यक्स किरण को ही रे बोलते हैं। ठीक है, तो हमने क्या समझा कि यक्स किरण कैसे उत्पन्न होती है या कैसे उत्पन्न की जाती है। जब टंगस्टन की धातु में उच्च तीव्रता अर्थात हाई वोल्टेज प्रवाहित किया जाता है तो ये टंगस्टन की जो प्लेट होती है, टंगस्टन का जो धातु होता है, वो क्या उत्पन्न करेगा? यक्स किरण को, अर्थात यक्स रे को उत्पन्न करता है। आप लोगों ने हॉस्पिटल वगैरह में देखा होगा कि एक्सरे कराया जाता है या एक्सरे किया जाता है, तो वो एक्सरे किस आधार पर काम करता है, किस सिद्धांत पर काम करता है? तो वो विद्युत धारा के गैस आयनीकरण प्रभाव पर ही वो आधारित होता है, अर्थात उसमें बहुत अधिक मात्रा में बिजली अर्थात करंट को प्रवाहित किया जाता है, तब वो जाकर के क्या होती है, यक्स किरण उत्पन्न होती है। उम्मीद है इन चीज़ों को आप भली भांति समझते हैं। नोड, लूप और मेश के बारे में कि नोड क्या है, लूप क्या है और मेश क्या है। समझते हैं नोड को। नोड क्या है? एक ऐसा बिंदु या एक ऐसा पॉइंट जिस पॉइंट पे बहुत सारी विद्युत धाराएं आकर मिल रही हों, उस पॉइंट या उस बिंदु को क्या बोला जाएगा? नोड या जंक्शन। नोड को हम जंक्शन भी कहते हैं। ठीक है, फिर से समझने का प्रयास करते हैं। एक ऐसा बिंदु जहां पे कई विद्युत धाराएं आकर एक साथ मिलती हैं, उस बिंदु को क्या बोला जाएगा? नोड या फिर जंक्शन। जैसे हमने कहा ये कोई एक केंद्र बिंदु है, ये कोई बिंदु है, इस पे बहुत सारी विद्युत धाराएं आकर मिल रही हैं। देख रहे हैं, ये कोई केंद्र बिंदु है, ये कोई बिंदु है, कोई पॉइंट है, इस पे एक धारा ये आ रही है, एक धारा ये आ रही है और एक धारा ये जा रही है। ये धारा पानी की धारा नहीं है, बिजली की धारा है, अर्थात करंट की बात हो रही है। एक ऐसा केंद्र बिंदु, एक ऐसा बिंदु जिसपे कई तारें आकर मिल रही हों, इसको हम क्या बोलेंगे? नोड, या फिर इसी को हम जंक्शन भी बोलते हैं।
ठीक है, नोड या फिर जंक्शन। उम्मीद है आप इस चीज़ को समझ पा रहे हैं कि नोड क्या है। एक ऐसा बिंदु जिस पर बहुत सारी धाराएं आकर एक साथ मिल रही हों उसको क्या कहा जाएगा, नोड या फिर। आइए समझते हैं लूप और मेश क्या है, लूप क्या है और मेश क्या है। सबसे पहले हम लूप को समझते हैं। लूप किसे कहा जाएगा? एक बंद परिपथ को हम लूप कहते हैं, अर्थात जो लूप होगा वो हमेशा बंद परिपथ होगा। जबकि मेश क्या है, वो भी एक बंद परिपथ होगा लेकिन उसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ नहीं पाया जाएगा। अर्थात लूप क्या है, एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो भी सकता और नहीं भी हो सकता है, उसे हम कहेंगे लूप। लेकिन एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ बिल्कुल नहीं हो सकता है, वो उसे कहा जाएगा मेश। आइए फिर से समझते हैं इन चीज़ों को। लूप किसे कहेंगे कि एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो भी सकता है अथवा नहीं भी हो सकता, उसे हम बोलेंगे कि लूप है। जबकि एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो ही नहीं सकता, उसे बोला जाएगा कि वो मेश है। आइए इसको एक डायग्राम के माध्यम से हम समझने का प्रयास, लूप और मेश को हम इन डायग्राम के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। पहला डायग्राम है ये, दूसरा डायग्राम ये और तीसरा डायग्राम हमने ये ले। इन तीनों डायग्राम के माध्यम से हम लूप और मेश को समझने का प्रयास करते हैं। जैसे हमने बोला लूप क्या है, लूप एक बंद परिपथ को क्या कहा जाएगा कि लूप है। इसमें देखिए ये एक बंद परिपथ है, ये एक बंद परिपथ है, इसी को बोला जाएगा कि लूप है। लूप की परिभाषा हमने क्या बताई कि एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, उसको बोला जाएगा कि लूप है। देख रहे हैं ये एक बंद परिपथ है, एक बंद सर्किट अर्थात एक क्लोज सर्किट है, इसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ दिखाई रहा है, इसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ दिखाई दे रहा है क्या? तो आप कहेंगे कि नहीं, ये केवल एक ही बंद परिपथ हमें दिखाई दे रहा है। तो इसके अंदर कोई अगर दूसरा बंद परिपथ होगा तो भी ये लूप होता है, इसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ नहीं है तो भी ये लूप है। अर्थात हम देख रहे हैं एक सिंगल हमें ये बंद परिपथ दिखाई दे रहा है, क्लोज सर्किट दिखाई दे रहा है, तो एक प्रकार की ये क्या है, लूप है। ठीक है, ये क्या है, लूप है। A B C D, A B C D में कोई दूसरा बंद परिपथ हमें नहीं दिखाई दे रहा है तो ये हमारा क्या होगा, लूप होगा। अगर दिखाई देता तो भी ये लूप होता, नहीं दिखाई देता तो भी लूप होता। आइए समझते हैं ये चीज़ को। तो सबसे पहले आपको यहाँ पहचानना कि बंद परिपथ है कि खुला परिपथ है, अर्थात क्लोज सर्किट है या ओपन सर्किट। तो आप कहेंगे कि ये ओपन सर्किट है। क्यों? क्योंकि देख रहे हैं यहाँ पे ये चीज़ें खुली हुई है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक सोर्स लगा हुआ है, इन सोर्स से कुछ चीज़ें यहाँ पे जुड़ी हुई है, रेजिस्टेंस है, यहाँ पे आकर के ये चीज़ें अलग हैं, तो अर्थात ये ओपन सर्किट है, ये खुला सर्किट है, खुला परिपथ है। तो इसमें क्या होगा, ये लूप नहीं होगा। और लूप की परिभाषा क्या है, एक बंद परिपथ, अर्थात जो लूप होगा हमेशा एक बंद परिपथ ही होगा जिसे लूप बोला जाएगा। तो देख रहे हैं ये खुला परिपथ है तो इसको हम लूप नहीं कह सकते हैं, ये हमारा लूप। आइए इसमें देखकर लूप और मेश को समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखते हैं लूप क्या है और मेश क्या है। यहाँ पे देखते हैं लूप और मेस क्या है। हम देख रहे हैं एक बंद परिपथ ये है हमारा, ये, और फिर एक बंद परिपथ ये। अब देख रहे हैं इस पूरे बड़े बड़े वाले बंद परिपथ में हमें दो बंद परिपथ दिखाई दे रहे हैं, तो पहले छोटे वाले को छांट लेते हैं। लूप लूप किसे कहा जाएगा? एक बंद परिपथ को, अर्थात ए बी ई और एफ, एक बंद परिपथ है ये, तो इसको हम एक लूप कह देंगे, ए बी ई और F, A B E F एक लूप है। दूसरा लूप किसे कह सकते हैं? B C D E, B C D और ई को हम एक लूप, एक होगा ए बी ई एफ और बी सी डी ई, एक लूप ये, एक लूप ये, दो लूप हमारे हो गए। तीसरा लूप क्या है? ये बड़ा वाला परिपथ ए सी डी ई। आप कहेंगे सर बीच में तो हमें दिखाई दे रहा है अगला परिपथ, बिल्कुल हाँ। तो लूप की परिभाषा यही तो है कि एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, है तो भी वो लूप है, नहीं है तो भी वो लूप है। अर्थात एक ऐसा बंद परिपथ, एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो तो भी वो लूप है, नहीं है तो भी। जैसे आप देख रहे हैं ए सी डी एफ, ये बड़े वाले बंद परिपथ के अंदर हमारा दो छोटा बंद परिपथ दिखाई दे रहा है, लेकिन जबकि यहाँ पे क्या है ए बी सी डी, इसके अंदर कोई दूसरा परिपथ नहीं दिख रहा, तब भी ये लूप है। इसके अंदर कोई होता तो भी ये बड़ा वाला लूप होता, नहीं है तो भी ये लूप है। तो उम्मीद आप इन चीज़ों को समझ पा रहे हैं। तो एक लूप हमारा हो गया ए सी डी और एफ, ए सी डी और एफ। तो देखा हमने इसमें तीन लूप हैं, A B E F, B C D E, B C D E और ये बड़ा वाला ए सी डी एफ, तीन लूप हमारे इसमें हो गए। जबकि मेष क्या है? मेष की परिभाषा क्या होती है कि एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ नहीं होना चाहिए। इसमें टर्म्स एंड कंडीशन लगा दी गई कि एक ऐसा बंद परिपथ कि जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ होना ही नहीं चाहिए, वो क्या हो जाएगा? मेष हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए ए बी सी डी, ये एक तो लूप तो है ही है, लेकिन इसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ है क्या? तो नहीं है। ये एक प्रकार का मेष भी है, ये ये क्या है? मेष है। तो ये क्या है? मेष। ए बी सी डी, ये एक लूप भी है और ये एक मेष है। लूप क्यों है? क्योंकि ये बंद परिपथ है और बंद परिपथ को हम लूप कहते हैं। मेष क्यों है? क्योंकि एक बंद परिपथ के अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ है ही नहीं है, तो इसे बोला जाएगा कि ये मेष भी है। तो यहाँ पर भी देख रहे हैं तो मेष, मेष में पहचानेंगे मेष कौन कौन सा है इसमें, तो ए बी ई एफ, इसके अंदर कोई बंद परिपथ दिखाई दे रहा है क्या? तो नहीं। तो ये कहा जाएगा ए बी ई एफ क्या है? एक मेष भी है। ए बी ई और एफ एक मेष भी है क्योंकि इसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ दिखाई दे नहीं दे रहा है। बी सी डी ई ये भी तो एक मेष है क्योंकि ये एक लूप होने के साथ साथ एक मेष भी है, तो क्योंकि इसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ इसमें भी नहीं दिखाई दे रहा है, तो एक मेष ये भी होगा हमारा बी सी डी और ई, बी सी डी ई, ठीक है। तो एक मेस ये, एक मेस ये, तीसरा mesh A C D E F हो सकता है क्या? मतलब ये जो बड़ा वाला परिपथ है ये एक मेस हो सकता है क्या, ए सी डी एफ? आप कहेंगे नहीं, क्यों? क्योंकि मेस की परिभाषा यह है कि एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ बिल्कुल ना हो, अर्थात ए सी डी एफ के बीच में देख रहे हैं दो हमारे जो छोटे परिपथ दिखाई दे रहे हैं ये हैं, अर्थात ये मेस नहीं है, अर्थात ए सी डी एफ क्या है, मेस नहीं है। तो हमने देखा ये जो है पार्ट, ये हमारा मेस इसमें नहीं है। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो लूप और मेस में कुछ चीज़ें कॉमन हैं, जैसे A B E F, A B E F loop में भी है और A B E F mesh में भी है, B C D E loop में भी है और B C D E mesh में भी है, जबकि ए सी डी ई केवल लूप में है जबकि मेस में ये नहीं है। अर्थात ये कहा जा सकता है कि सभी मेस, सभी मेस, ये सभी जो मेस हैं, सभी मेस किसमें मिलते हैं, लूप में। तो ये कहा जा सकता है कि सभी मेस लूप हो सकते हैं या होते हैं, जबकि सभी लूप मेस नहीं हो सकते हैं, क्योंकि देख रहे हैं सभी मेस की बात, सभी लूप का कह देंगे तो इसमें ये दोनों तो है ही हैं, इसमें मिल रहा है लेकिन ये नहीं मिल रहा है इसमें, ठीक है। तो कहा जा सकता है कि सभी मेस लूप होते हैं लेकिन सभी लूप मेस नहीं होते।
हो सकता है इन चीज़ों को आपको समझने में थोड़ी सी परेशानी हो रही हो, लेकिन समझना तो पड़ेगा। यदि पेपर को क्रैक करना है तो समझना तो पड़ेगा, पढ़ना तो पड़ेगा, क्योंकि ये कोई इतिहास की क्लास तो है नहीं कि हम औरंगजेब, शाहजहाँ, मुमताज़ महल के बारे में आपको हम स्टोरी सुनाएं यहाँ पे।
तो हमने क्या देखा कि सभी मेस लूप होते हैं लेकिन सभी लूप मेस
नहीं होते हैं। यदि आप रीजनिंग पढ़ते होंगे तो रीजनिंग में एक चैप्टर है कथन और निष्कर्ष का, वहाँ पे दिया रहता है कुछ ऐसी चीज़ें कि कुछ पुरुष बैल हैं और सभी महिलाएं मुर्गी नहीं हैं। तो ऐसी कुछ चीज़ें दी रहती हैं, तो अगर उसको वहाँ से इस चीज़ को अगर लिंकअप करेंगे तो चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ जाएंगी
कि सभी मेस लूप होते हैं लेकिन सभी लूप मेस नहीं होते हैं।
तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। आइए आगे चलते हैं।
तो आइए देखते हैं कि लूप, मेस और नोड क्या है। नोड, नोड को हिंदी में हम गांठ भी कहते हैं। यह एक जंक्शन होता है। अभी आपको मैंने नोड का डायग्राम बना के दिखाया था कि वो एक जंक्शन भी होता है, वो एक नोड भी होता है, उसे हम हिंदी में गांठ भी कहते हैं। यह एक जंक्शन होता है जहां दो या दो से अधिक शाखाएं जुड़ी हुई होती हैं। शाखाएं जुड़ी होती हैं, शाखाएं का सेंस ये है that means कोई पेड़ की शाखा नहीं, विद्युत धारा के साथ, अर्थात तारों की बात हो रही है, वायर की बात हो रही है यहाँ पे। यह एक जंक्शन होता है जहां दो या दो से अधिक शाखाएं जुड़ी हुई होती है, उसे हम नोड अथवा जंक्शन कहते हैं। लूप क्या है? यह एक बंद परिपथ होता है। जो लूप क्या होता है? एक बंद परिपथ होता है, अर्थात बंद परिपथ को ही हम क्या कहेंगे? लूप कहेंगे, जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ हो भी सकता है अथवा नहीं भी हो सकता है। मेस क्या है?
मेष क्या है? एक ऐसा बंद परिपथ, एक ऐसा बंद परिपथ जिसके अंदर कोई दूसरा बंद परिपथ ना हो उसे मेष कहते हैं।
वही चीज़ समझते हैं अगला पॉइंट, किरचॉफ का नियम।
आइए
किरचॉफ का नियम क्या कहता है? किरचॉफ के नियम में दो नियम है, किरचॉफ का प्रथम नियम और किरचॉफ का दूसरा नियम। तो देखते हैं किरचॉफ का पहला नियम क्या कहता है।
किरचॉफ का पहला नियम, प्रथम नियम। किरचॉफ के पहले नियम को हम केशियल नाम से भी जानते हैं, जंक्शन के नाम से भी जानते हैं और नोड नियम के नाम से जानते हैं। अर्थात किरचॉफ का जो फर्स्ट लॉ है उसको हम केसीएल लॉ, जंक्शन लॉ और नोड लॉ के नाम से भी जानते हैं। अर्थात नोड का नियम, जंक्शन का नियम और केसीएल का नियम। केसीएल का नियम होता है अर्थात के से किरचॉफ, सी से करंट और एल से law, Kirchhoff current law, KCL अर्थात किरचॉफ करंट लॉ। तो आइए देखते हैं किरचॉफ का पहला नियम क्या कहता है कि इस नियम के अनुसार किसी खुले परिपथ में या किसी विद्युत परिपथ में किसी भी संधि अर्थात नोड पर मिलने वाली समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य होता है। इसे बिंदु नियम से भी जानते हैं, इसे बिंदु नियम भी कहते हैं। यह धारा आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है, यह धारा या आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो आइए समझते हैं कि किरचॉफ का पहला नियम क्या कहता है। किरचॉफ का पहला नियम यह कहता है कि इनपुट बराबर आउटपुट, यानी इनपुट इक्वल टू आउटपुट, अर्थात इनकमिंग इक्वल टू आउटगोइंग। तो किरचॉफ का पहला नियम कहता है कि इनकमिंग बराबर आउटगोइंग, अर्थात जितनी धारा आएगी उतनी धारा बाहर जाएगी। ठीक है, किसी बिंदु पर जितनी धारा अंदर आएगी उस बिंदु से उतनी ही धारा बाहर जाएगी। यही किरचॉफ का डायग्राम के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं।
आइए इस चीज़ को एक डायग्राम
जैसे ये कोई नोड है या कोई बिंदु है, इस पे एक धारा ये आ रही है, दूसरी धारा ये आ रही है और तीसरी धारा ये जा रही है। मान के चलिए ये I one है, आई टू है, I three है। तो ये इनकमिंग धारा इस पे, इस नोड पे अर्थात इस बिंदु पे तीन धाराएं आके मिल रही हैं, तो इससे जो धारा बाहर, इस नोड से जो धारा बाहर जाएगी, इस धारा का मान क्या होगा, इन सभी तीनों धाराओं के योग के बराबर होगा। तभी तो बोला जाएगा इनकमिंग बराबर आउटगोइंग, अर्थात इनपुट बराबर आउटपुट। जितना इनपुट होगा उतना आउटपुट देगा। जितनी ये धारा यहाँ पर इस बिंदु पर आएगी उतनी ही धारा बाहर जाएगी, अर्थात ये तीनों धाराओं के योग के बराबर इस जाने वाली धारा का योग होगा। जैसे I one, I to और I three है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, आई फोर हो जाएगी। अर्थात अगर एक, एक, एक और एग्जांपल समझना चाहें, जैसे मान लीजिए कोई एक बिंदु है, इस पे कोई धारा ये आ रही है, इस पे एक धारा ये जा रही है, ये मान लीजिए I one है, ये आई टू है, तो ये धारा हो जाएगी जो आउटगोइंग होगी हमारी हो जाएगी I three. तो ये कहा जाएगा कि किसी बिंदु पर सभी मिलने वाली धाराओं का योग और जो जाने वाली धारा इन इनकमिंग और आउटगोइंग का जो बीजगणितीय योग होगा वो क्या होगा, शून्य होगा। कैसे देखते हैं, जैसे मान लीजिए इनकमिंग हमने कहा इनकमिंग बराबर आउटगोइंग, जितनी इनकमिंग होगी उतनी ही आउटगोइंग होगी। हम देख रहे हैं यहाँ पे इन दो धाराओं का इनकमिंग है I one plus I two, incoming है बराबर कितना है I three, outgoing है। अब इसको हम इधर कर लें, I one plus I two minus I three बराबर जीरो हो गया। और यही क्या है, धारा संरक्षण का नियम अथवा आवेश संरक्षण का नियम, क्योंकि धारा को ही आवेश या आवेश को ही धारा कहते हैं, तो आवेश संरक्षण का नियम यही है कि इनकमिंग बराबर आउटगोइंग, जितनी धारा आएगी उतनी धारा बाहर जाएगी, इसी को आवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। तो इसीलिए कहा गया कि किरचॉफ का पहला नियम आवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। यहाँ पे अगर देखना चाहें तो I one plus I two plus I three equal to I four, इसको इस साइड कर लेंगे तो I one plus I two plus I three minus का I four equal to zero हो जाएगा। ये क्या है, आवेश संरक्षण का सिद्धांत। आइए किरचॉफ के पहले नियम पर आधारित हम एक वैल्यू वाले सवाल को भी रख करके देख लेते हैं और इसको सॉल्व करते हैं और अपनी अवधारणा को और मजबूत बनाने की कोशिश करते हैं। तो इनकमिंग बराबर आउटगोइंग होती है, तो हम इनकमिंग वाली वैल्यू को एक तरफ लेंगे जबकि आउटगोइंग को एक तरफ लेंगे। इनकमिंग क्या है, एक दो तीन, बारह एम्पियर प्लस दस एम्पियर प्लस I three बराबर तीस एम्पियर प्लस बीस एम्पियर। हमने क्या देखा, बारह दस बाईस एम्पियर प्लस I three तीस बीस पचास एम्पियर। अब ये बाईस इस साइड चला जाएगा, अगर हम आई की वैल्यू निकालना चाहें तो यहाँ से हो जाएगा पचास एम्पियर माइनस का बाईस एम्पियर। तो हम देख रहे हैं I three equal to हो जाएगा पचास माइनस बाईस यानी अट्ठाईस एम्पियर। हमने देखा आई की वैल्यू कितनी आ गई, अट्ठाईस एम्पियर। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन देता है और आपको सॉल्व करना होता है। ना होता है कि एक नोड दे दिया, उस नोड पे कुछ धाराएं आ रही हैं और कुछ धाराएं जा रही हैं, कुछ धाराओं का मान दे दिया, किसी धारा का आपको मान निकालना है कि ये धारा कितनी होगी। तो इस तरीके से आपको चीज़ें सॉल्व करनी।
अब आइए समझते हैं
किरचॉफ का दूसरा नियम। किरचॉफ का दूसरा नियम क्या, क्या कहता है कि इसे हम केवीएल के नाम से भी जानते हैं, लूप लॉ के नाम से भी जानते हैं। जिस तरीके से हमने किरचॉफ के पहले नियम को केसीएल लॉ के नाम से, जंक्शन लॉ के नाम से और नोड लॉ के नाम, लॉ के नाम से जानते हैं, उसी प्रकार हम किरचॉफ के सेकंड लॉ को हम केवीएल लॉ के नाम से और लूप लॉ के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे केसीएल का मतलब था किरचॉफ करंट लॉ, जबकि यहाँ पे केवीएल का मतलब है किरचॉफ वोल्टेज लॉ। तो हम ये कह सकते हैं कि किरचॉफ का पहला नियम करंट पे आधारित अर्थात धारा पे आधारित है, इसलिए वो धारा संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है, ऐसा कहा गया है। जबकि दूसरा नियम केवीएल अर्थात वोल्टेज पे आधारित है और इसलिए आगे चलकर हम पढ़ने वाले हैं कि किरचॉफ का दूसरा नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। तो केसीएल क्या था? तो केसीएल क्या था? करंट लॉ, और केवीएल क्या है? Voltage law. Kirchhoff का पहला नियम केसीएल अर्थात किरचॉफ करंट लॉ अर्थात धारा पे आधारित था, करंट पे आधारित था, जबकि दूसरा नियम केवीएल अर्थात वोल्टेज पे आधारित अर्थात ऊर्जा पे आधारित होगा। आइए समझते हैं।
किसी बंद परिपथ में या किसी विद्युतीय परिपथ में किसी भी बंद लूप पर मिलने वाली समस्त विभव अर्थात वोल्टेज का बीजगणितीय योग शून्य होता है। यह ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। हमने कहा ना कि किरचॉफ का पहला नियम आवेश संरक्षण अर्थात धारा संरक्षण के, जैसे यहाँ पे था के सी एल और यहाँ पे है के वी एल, तो ये पहला नियम है हमारा और ये दूसरा नियम है। तो यहाँ पे सी है तो ये होगा करंट, और करंट को हम आई से डिनोट करते हैं अर्थात धारा। तो के सी एल अर्थात प्रथम नियम धारा संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है, जबकि यहाँ पे यह है वोल्टेज अर्थात ऊर्जा या विभव, ये विभव के संरक्षण पे काम करेगा अर्थात ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पे काम करेगा। इस चीज समझते हैं किरचॉफ का दूसरा नियम। हमने किरचॉफ के दूसरे नियम पर आधारित एक सर्किट ले लिया है। इस सर्किट के माध्यम से हम आपको समझाएंगे कि किरचॉफ का दूसरा नियम किस चीज़ पर आधारित है। तो किरचॉफ का दूसरा नियम कहता है कि इसमें ऊर्जा का मान अर्थात वोल्टेज का मान शून्य होता है। किसी बंद परिपथ में कह रहा है कि किसी बंद परिपथ में या किसी विद्युतीय परिपथ में, ये एक बंद परिपथ है अर्थात ये विद्युतीय परिपथ है, इसमें किसी भी बंद लूप, एक देख रहे हैं एक बंद परिपथ और बंद परिपथ को हम लूप कहते हैं, तो अर्थात ये लूप या बंद परिपथ में मिलने वाली सभी समस्त वोल्टेज, इसमें जो सभी वोल्टेज एक जगह पे मिलेंगे उनका मान क्या होगा, बीजगणितीय योग शून्य होगा। अर्थात इस बंद परिपथ में, इस लूप में जितने वोल्टेज होगा, इस वोल्टेज का मान, सभी वोल्टेज का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। और यही क्या है, कौन सा सिद्धांत है, तो ये ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत है। किस, किसी बंद परिपथ में जब बहुत सारे वोल्टेज आकर मिलते हैं, सभी वोल्टेज इकट्ठा होते हैं, तो उनका मान नगण्य अर्थात शून्य हो जाता है। और ये ऊर्जा संरक्षण का नियम है जो कहता है किरचॉफ का दूसरा नियम। आइए समझते हैं इसको। जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पे ये माइनस है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये माइनस है, ठीक है। यहाँ पे कोई धारा जा रही है, ठीक है। यदि हम किस, चाहे यहाँ से चले चाहे यहाँ से चले, इस चीज़ को जब सॉल्व करेंगे तो अगर हम इस सोर्स से चलना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं निगेटिव से पॉजिटिव चलेंगे। निगेटिव से पॉजिटिव जब चलेंगे तो हम कौन सा वोल्टेज लेंगे, पॉजिटिव वाले को लेंगे या फिर निगेटिव वाले को लेंगे। तो हम जब माइनस से इस साइड चलेंगे अर्थात इस साइड चलेंगे तो हम देख रहे हैं माइनस से स्टार्ट किए हैं और किस साइड घुस रहे हैं तो प्लस में घुस रहे हैं, तो हम यहाँ पे पॉजिटिव लेंगे। यहाँ से फिर आएंगे तो जब इसमें घुसेंगे इस वाले सोर्स में, तो देख रहे हैं कहाँ से घुसना स्टार्ट किया, माइनस से, और किस में घुस रहे हैं, प्लस में। तो जब हम इसमें इधर घुसेंगे तो ये प्लस ले लेंगे, वोल्टेज प्लस ले लेंगे। आइए इस चीज़ को थोड़ा सा अलग से समझने का प्रयास करते हैं। जैसे हमने ये दो चीज़ें ली आपको समझाने के लिए। एक सोर्स ये है, अब देख रहे हैं यहाँ पे निगेटिव टर्मिनल है और ये पॉजिटिव टर्मिनल है। तो जब हम निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ चलेंगे तो क्या लेंगे, जब निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ लेंगे, जब निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ चलेंगे तो कैसा वोल्टेज लेंगे, निगेटिव को लेंगे या फिर पॉजिटिव को लेंगे। तो जब हम निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ चल रहे हैं तो जिसमें घुस रहे हैं वो निशान लेंगे, अर्थात हम यहाँ पे इसका ईएमएफ ले लेंगे, पॉजिटिव ईएमएफ। निगेटिव से चल रहे हैं तो जिससे चलना स्टार्ट किए हैं वो नहीं लेंगे, जिसमें घुस रहे हैं, घुस किसमें रहे हैं, इसमें इधर से चल रहे हैं तो किसमें घुस रहे हैं, पॉजिटिव वाले में घुस रहे हैं, तो पॉजिटिव ईएमएफ ले लेंगे इसका। यहाँ पे देख रहे हैं अगर हम यहाँ से इस साइड चल रहे हैं तो यहाँ चलना कहाँ से शुरू किए, पॉजिटिव वाले टर्मिनल से, लेकिन घुस किसमें रहे हैं, निगेटिव में, तो हम यहाँ पे ले लेंगे निगेटिव ईएमएफ इसका। तो इसका ईएमएफ हम लेंगे पॉजिटिव और इसका ईएमएफ लेंगे निगेटिव। अर्थात हमने क्या समझा कि जब हम निगेटिव से पॉजिटिव में चलते हैं तो पॉजिटिव टर्मिनल को लेते हैं, जबकि पॉजिटिव से निगेटिव में चलते हैं तो निगेटिव को लेते हैं। तो हमने क्या समझा, पॉजिटिव से निगेटिव में जाने पे निगेटिव वोल्टेज को लेके और निगेटिव से पॉजिटिव में चलने पे पॉजिटिव लेते हैं। मतलब यह है जिसमें से चलेंगे उसको नहीं लेंगे, जिसमें घुसेंगे उस निशान को लेंगे। पॉजिटिव से चलेंगे निगेटिव में जाएंगे तो निगेटिव वाले निशान को लेंगे, निगेटिव से चलेंगे पॉजिटिव में जाएंगे तो पॉजिटिव वाले निशान को। आइए थोड़ा सा धारा के संबंध में समझने का प्रयास करते हैं। जैसे हमने ये दो चीज़ें ली धारा के संबंध में समझाने के लिए। इस डायग्राम में जब हम सोर्स के सोर्स के पास चलेंगे, जब बैटरी के पास चलेंगे तो पॉजिटिव से निगेटिव या निगेटिव से पॉजिटिव चलेंगे, ये हमने आपको समझा दिया। जब हम रेजिस्टेंस के पास अर्थात प्रतिरोध के पास पहुंचेंगे, धारा के सापेक्ष हम क्या लेंगे चीज़ों के निशान को, पॉजिटिव या निगेटिव, इन चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा हुआ है और धारा किधर जा रही है अर्थात करंट किधर फ्लो हो रही है, इस साइड जा रही है। तो जब हम इस साइड से इस साइड चलेंगे, जब हम इस साइड से इस साइड चलेंगे अर्थात धारा के सापेक्ष चल रहे हैं, धारा की दिशा में चल रहे हैं। जब हम धारा अर्थात करंट की दिशा में चलेंगे तो I R क्या लेंगे, ये I R तो हमें लेना ही पड़ेगा, लेकिन निगेटिव लेंगे कि पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। तो देखेंगे जब धारा की दिशा में चलेंगे तो I R को निगेटिव लेंगे। तो हमने देखा कि जब धारा की दिशा में हम चल रहे हैं तब हम क्या लेते हैं, I R क्या लेते हैं, निगेटिव लेते हैं, क्योंकि हम धारा की दिशा में चल रहे हैं, ठीक है। जब हम धारा के विपरीत चलते हैं, जैसे मान लीजिए हमको इस साइड चलना है, धारा इधर इस, इस साइड जा रही है, देखें यहाँ रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये धारा इस साइड जा रही है। तो जब हम धारा के विपरीत चलेंगे अर्थात इस साइड से इस साइड आएंगे तब I R क्या लेंगे, हम पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। तो समझने का प्रयास करिए, जब धारा के सापेक्ष चलेंगे अर्थात धारा के दिशा में चलेंगे तब माइनस I R लेंगे, जब धारा के विपरीत चलेंगे तब पॉजिटिव I R लेंगे। इसको ऐसे समझने का प्रयास करिए जैसे कोई नदी है और नदी किसी दिशा में बह रही है, उसका किसी डायरेक्शन में प्रवाह है, उस नदी में दो आदमी तैर रहे हैं, एक आदमी धारा की दिशा में तैर रहा है और एक आदमी धारा के विपरीत तैर रहा है। तो अधिक एनर्जी अर्थात अपनी अधिक ऊर्जा खर्च करने की आवश्यकता किसको पड़ेगी, जो धारा के विपरीत जाएगा, और जो धारा के साथ जाएगा, धारा की दिशा में जाएगा, उसको कम एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी। तो जो धारा के विपरीत जाएगा उल्टी धारा में तैरने का प्रयास करेगा, उसको अधिक एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी, अर्थात उसको अपनी एनर्जी देनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी अर्थात पॉजिटिव, अर्थात देना पड़ेगा। जब उसको अपनी एनर्जी नहीं देनी पड़ेगी अर्थात निगेटिव। तो इस चीज़ को थोड़ा उस चीज़ से लिंकअप करके चलिएगा, ये चीज़ें आपको आसानी से समझ आ जाएंगी। ठीक है कि जब धारा के सापेक्ष में हम चलेंगे तो I R क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे, लेकिन जब धारा के विपरीत चलेंगे तो I R को हम पॉजिटिव लेंगे। बैटरी के सेंस में जब पॉजिटिव से निगेटिव में चलेंगे तो निगेटिव को लेंगे, लेकिन जब निगेटिव से पॉजिटिव में चलेंगे तो पॉजिटिव को लेंगे। उम्मीद है आप इन चीज़ों को समझ पा रहे हैं। आइए आगे चलते हैं। आई किरचॉफ के दूसरे नियम पर आधारित हम एक डायग्राम को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और ये दिखाते हैं कि ये ऊर्जा संरक्षण पे कैसे कार्य करता है, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर ये कैसे आधारित होता है। ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत ये कहता है कि किसी भी परिपथ में सभी वोल्टेज का मान शून्य हो जाता है। तो आइए इस चीज़ को समझने का प्रयास करते हैं। आपने पिछली क्लासेस पढ़ा है कि किसी धन आवेश को अनंत से किसी विद्युतीय क्षेत्र तक लाने में, किसी विद्युतीय क्षेत्र तक लाने में, किसी धन आवेश को अनंत से किसी विद्युतीय क्षेत्र तक लाने में किए गए कार्य को विभव कहते हैं या वोल्टेज कहते हैं या ईएमएफ कहते हैं। किसी धन आवेश को अनंत से किसी विद्युतीय क्षेत्र तक लाने में किए गए कार्य को, किए गए कार्य को, और कार्य एक प्रकार की ऊर्जा है। क्यों? क्योंकि कार्य करने की क्षमता को, आपने ये भी पिछली क्लासेस पढ़ा कि कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। तो किसी धन आवेश को अनंत से किसी विद्युतीय क्षेत्र तक लाने में किए गए कार्य को वोल्टेज कहते हैं, और वोल्टेज या अर्थात कार्य अर्थात ईएमएफ या फिर विभव, अर्थात कार्य एक प्रकार की क्या है, ऊर्जा, क्योंकि कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। तो यहाँ पे कार्य क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कार्य क्या है, एक प्रकार का वोल्टेज भी है। तो यहाँ पे सारा कार्य क्या हो गया, जीरो का, अर्थात सारा वोल्टेज जीरो हो गया। और यही क्या है, ऊर्जा संरक्षण का नियम, जो कि किरचॉफ का दूसरा नियम है। तो हमने क्या देखा, किसी धन आवेश को अनंत से किसी विद्युतीय क्षेत्र तक लाने में किए गए कार्य को, कार्य को क्या कहेंगे, वोल्टेज कहेंगे। अर्थात वोल्टेज यहाँ पे जब जीरो हो रहा है, अर्थात वोल्टेज जीरो हो रहा है, तो कार्य क्या है, जीरो हुआ, अर्थात कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। तो कार्य एक प्रकार की ऊर्जा है। ठीक है, तो यहाँ पे सारा वोल्टेज क्या हो गया, शून्य हो गया। तो आइए समझते हैं इस परिपथ को हम क्लॉकवाइज अथवा एंटी क्लॉकवाइज दोनों तरीके से सॉल्व कर सकते हैं।
इसको कैसे सॉल्व करेंगे।
आइए देखते हैं, पहले हम इसको क्लॉकवाइज चल करके यहाँ, यहाँ से चलेंगे और इस साइड चलेंगे। देख रहे हैं, जब हम यहाँ से इस साइड चलेंगे, घूमेंगे, यहाँ से चलेंगे तो देख रहे हैं हम यहाँ से चलना स्टार्ट करेंगे, इस साइड से बैटरी से चला जाता है सोर्स से, इस साइड चलेंगे तो इधर से घुस रहे हैं, तो चलना कहाँ से स्टार्ट किया, निगेटिव की तरफ से घुस किस में रहे हैं, पॉजिटिव में। तो कौन से निशान लेंगे, वोल्टेज कौन सा, कैसा वोल्टेज लेंगे, पॉजिटिव लेंगे, अर्थात हम ले लेंगे पॉजिटिव का वी एस, ये वी एस है। ठीक है, तो जब हम इस साइड से चले तो पॉजिटिव वाला ले लिए, ठीक है, पॉजिटिव का वी एस हो गया। अच्छा, इस साइड से चले फिर यहाँ पे आए तो देख रहे हैं हम धारा के पास अर्थात रेजिस्टेंस के पास है, तो देख रहे हैं धारा इस साइड जा रही है, अर्थात हम किस साइड जा रहे हैं, हम भी इसी साइड जा रहे हैं, तो धारा भी इसी साइड जा रही है और हम भी इसी साइड चल रहे हैं। तो क्या लेंगे, जब हमने बताया कि धारा की दिशा में हम कैसा वोल्टेज लेंगे, निगेटिव लेंगे।
तो निगेटिव I R ले लेंगे, I R one. फिर यहाँ पे आए, फिर इस साइड चल रहे हैं, फिर देख रहे हैं धारा की दिशा में जा रहे हैं तो I R to हो जाएगा माइनस का I R to. फिर यहाँ पे अब बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि सारा वोल्टेज इसमें, सारा विभव जीरो हो जाता है। ठीक है, अब आप कहेंगे सर नहीं, हम आप इस साइड से क्यों चले, हम एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे, तो आइए एंटी क्लॉकवाइज भी चल के देख लेते हैं। हम एंटी क्लॉकवाइज चल लेते हैं, इस साइड से इस साइड चल लेते हैं। तो अब इस साइड से यानी ऊपर से नीचे चलेंगे, इस साइड से चलेंगे तो पॉजिटिव से चलेंगे तो निगेटिव में घुसेंगे, अर्थात कौन सा साइन लेंगे, निगेटिव का ले लेंगे, निगेटिव का वी एस। अब इस साइड चल रहे हैं तो देख रहे हैं धारा के विपरीत चल रहे हैं, धारा इधर आ रही है, हम ऊपर चल रहे हैं तो धारा के विपरीत चल रहे हैं, तो कैसा साइन लेंगे, पॉजिटिव का ले लेंगे, पॉजिटिव का ये I R to हो जाएगा, ये I R one हो गया, ठीक है। तो हम इसको लिख सकते हैं I R one plus I R two equal to zero, ठीक है। अब देख रहे हैं ये तो पॉजिटिव का, ये निगेटिव, आप कहेंगे अलग अलग नहीं, तो यहाँ से हम माइनस को कॉमन लेकर के इसको कट कर देंगे। जब माइनस को कॉमन लेकर हम कट कर देंगे तो ये हो जाएगा V S minus I R minus का I R to बराबर जीरो। देख रहे हैं, अब ये देखिए पहला वाला और तीसरा वाला समीकरण एक है कि नहीं है, प्लस का वी एस प्लस का वी एस माइनस का I R one minus का I R one minus का I R to minus का I R to बराबर जीरो, दोनों बराबर हैं। देख रहे हैं ये और ये हमारा बराबर है, तो देख रहे हैं चाहे क्लॉकवाइज चलें चाहे एंटी क्लॉकवाइज चलें, हर हाल में आपका वोल्टेज क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हमने क्या सीखा कि किरचॉफ का पहला नियम धारा संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है, जबकि किरचॉफ का दूसरा नियम ऊर्जा संरक्षण पे। आइए इस टॉपिक से संबंधित हम एक सवाल को सॉल्व करके देखते हैं।
क्वेश्चन कह रहा है एक 12 वोल्ट ईएमएफ और एक ओम के आंतरिक प्रतिरोध वाली बैटरी का उपयोग एक 10 ईएमएफ और एक ओम के आंतरिक प्रतिरोध वाली बैटरी को चार्ज करने में होता है, परिपथ में धारा होगी, धारा यानी आई पूछ रहा है आपसे। तो क्वेश्चन करा है कि 12 वोल्ट ईएमएफ और एक ओम के आंतरिक प्रतिरोध वाली बैटरी का उपयोग जो है, अर्थात जो बड़ी वाली बैटरी है उसका उपयोग छोटी वाली बैटरी को चार्ज करने में किया जाता है, तो परिपथ में धारा अर्थात करंट कितनी होगी। तो आइए इसको समझने का प्रयास करते हैं। इसका पहले एक सर्किट बना लेते हैं। सर्किट इसका कैसे बनेगा, जैसे ये, ये 12 वोल्ट की है और ये 10 वोल्ट की है। इसमें आंतरिक प्रतिरोध लगा है 12 वोल्ट में भी और 10 वोल्ट में एक आंतरिक प्रतिरोध लगा है यहाँ पे, मान लीजिए 1 ओम का, और यहाँ पर भी लगा है 1 ओम का।
आंतरिक प्रतिरोध 12 वोल्ट की बैटरी में भी एक ओम का लगा है और आंतरिक प्रतिरोध 10 वोल्ट की बैटरी में भी एक ओम का लगा है। तो जो 12 वोल्ट की बैटरी है इसका यूज इसको चार्ज करने में किया जाता है। तो ये बताना है कि इसमें कितनी धारा फ्लो हो रही है, कितनी धारा बह रही है, अर्थात कितनी करंट इसमें।
हम एक प्रवाहित
नियम पढ़े हैं ओम का नियम। ओम का नियम क्या कहता है कि V बराबर I R होता है, V equal to I R होता है। तो इसमें I का मान पूछ रहा है, अर्थात I बराबर निकालेंगे तो V by are हो जाएगा, यानी हमें इस फार्मूले को यहाँ पे लगाना है। तो देख रहे हैं यहाँ पे R का मान कितना है, R का मान कितना है, एक ओम ये है, एक ओम ये है, अर्थात दो ओम है। R का मान दो है, अर्थात प्रतिरोध कितना है, दो ओम का है। क्यों? क्योंकि ये देख रहे हैं सीरीज में है, ये जो परिपथ है वो सीरीज में है। जब इस सीरीज क्रम में है तो आर वन are to हो जाएगा, अर्थात एक ओम ये, एक ओम ये, दो ओम हो जाएगा। आर की वैल्यू कितनी हो गई, दो ओम हो गई। जबकि वोल्टेज कितना इसमें प्रवाहित होगा, इसको कैसे निकालेंगे? तो जब सीरीज में लगा हुआ वोल्टेज है तो आप पढ़ चुके पिछली क्लासेस में कि वोल्टेज किसके कारण प्रवाहित होता है, अर्थात विभव किसके कारण प्रवाहित होता है, तो विभवांतर के कारण, अर्थात वोल्टेज में अंतर के कारण, विभव में अंतर के कारण, अर्थात विभवांतर के कारण वोल्टेज का प्रवाह होता है। तो हम इसका अंतर निकाल लेंगे। V कितना है, यानी 12 माइनस दस, तो V बराबर कितना हो जाएगा, दो। हम देख रहे हैं R का मान दो है तो हम इस वैल्यू पे रख देंगे। I का मान कितना है, I बराबर V by are होता है, I बराबर V by are होता है, तो I बराबर में रख दें, V का मान कितना है, दो है, R का मान कितना है, दो है, तो कितना हो जाएगा, एक एम्पियर। हम इसको क्या टिक कर देंगे, एक एम्पियर। इसका आंसर हमारा, इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा।
उम्मीद है।
आपको आज की क्लास बेहतरीन तरीके से समझ आई होगी। अगर आपको हमारी क्लासेस पसंद आती हैं तो हमारी वीडियोस को आप लाइक करें, दोस्तों में शेयर भी करें और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।